हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Pratibha, cook with Pratibha Shivhare में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं हम घर पर बिल्कुल बाज़ार जैसा chyawanprash. आप लोग इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, बिल्कुल बाज़ार जैसा ही है और खाने में इसका टेस्ट भी एकदम बाज़ार जैसा ही है। तो चलिए फ्रेंड्स, पूरा वीडियो देखिए और बाज़ार जैसा chyawanprash घर पर बनाइए। तो बाज़ार जैसा chyawanprash बनाने के लिए यहाँ पर ले लीजिए आधा किलो आंवला। आंवले को बहुत अच्छे से धो लीजिए और उसका पानी पोंछ कर ले लीजिए। अब चलिए देख लेते हैं कि chyawanprash बनाने के लिए क्या-क्या मसाले लगते हैं। तो यहाँ तीन छोटे चम्मच सौंठ का पाउडर ले लीजिए और कुछ खड़े मसाले ले लीजिए। इनको हम अभी पीस कर इसका पाउडर तैयार करेंगे। तो यहाँ ले लीजिए दो बड़े चम्मच लौंग, ये लौंग है फ्रेंड्स। यहाँ पर लेनी है दो बड़े चम्मच लौंग आपको और तीन बड़े चम्मच काली मिर्च। यहाँ पर मैंने इस चम्मच से मेज़रमेंट किया है, आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पर तीन बड़े चम्मच मैंने काली मिर्च लिया है और दो बड़े चम्मच इलायची, छोटी वाली इलायची है ये। अब पांच ली है मैंने बड़ी वाली इलायची, जिसको डोंडा भी बोलते हैं। दस से बारह पीपली और आठ से दस टुकड़े दालचीनी के और पंद्रह से बीस पत्ते ये तेज पत्ता वाले, ठीक है। तो इन सभी मसालों को आप ले लीजिए, क्योंकि सौंठ का हमने पाउडर लिया है तो उसको पीसने की तो ज़रूरत नहीं है। इन सभी चीज़ों को अभी हम पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको किसी भी किराना की दुकान में ये चीज़ें आसानी से मिल जाएंगी, या तो फिर मैक्सिमम घरों में तो ये चीज़ें पहले से ही रहती हैं। तो चलिए, और हमें chyawanprash बनाने के लिए यहाँ लिया है हमने एक कटोरी घी। ये लगभग सौ ग्राम है, लेकिन हमें जितना ज़रूरत होगा हम उतना ही डालेंगे। और यहाँ पर ले लीजिए एक किलो गुड़। आधा किलो आंवले में एक किलो गुड़ पड़ेगा फ्रेंड्स, इस बात का आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा। मेज़रमेंट एकदम यही रखिए, तभी आपके chyawanprash का टेस्ट बाज़ार जैसा आएगा एकदम। तो चलिए सबसे पहले हम आंवलों को उबाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने सारे आंवलों को कुकर में डाल दिया है, आधा किलो आंवला। अब इसमें एक कटोरी पानी डाल दीजिए और इसको उबलने के लिए रख दीजिए। चार पाँच सीटी आने तक हम इसको उबालेंगे। चार पाँच सीटी में बहुत ही अच्छे से उबल जाते हैं, फिर इसके बीज हटा देंगे। और ले लीजिए अब एक मिक्सी का जार और इसमें जार में डाल दीजिए सारे मसाले, खड़े जो मसाले लिए हमने, इनका एकदम महीन पाउडर बना लीजिए पीस के।
तो सारे मसाले हमने डाल दिए हैं जार में। अब चलिए इनको हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाले हमने पीस लिए हैं। तो चलिए अब इसको छान भी लेते हैं, क्योंकि छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इलायची वगैरह के जो छिलके होते हैं ना वो पूरी तरह पिस नहीं पाते। तो जो मसाला हमने पीसा है इसको छान लेते हैं हम एक छन्ने में डालकर। तो लीजिए हमने छन्ने में इसको डाल लिया है, अब इसको छान लेते हैं, क्योंकि छिलके वगैरह आएंगे, अगर हम डायरेक्ट डाल देंगे तो फिर वो हमारा chyawanprash अच्छा नहीं बनेगा। तो ये देखिए हमने मसाले को छान लिया है। देखिए बहुत ही अच्छा मसाला बनकर तैयार हो गया है। हाँ, और ये छिलके हैं ना, ये भी एकदम बेकार नहीं है, ये बहुत काम की चीज़ है। जब इसको आप चाय बनाते समय डाल देंगे ना थोड़ा सा एक चम्मच, तो चाय का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा फ्रेंड्स, उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा चाय का। तो आप इसको छिलकों को फेंकिए बिल्कुल नहीं, चाय में डालकर यूज़ कर लीजिए। तो ये देखिए हमारे आंवले भी ठंडे हो गए थे उबलने के बाद, तो इसके सारे बीज हमने हटा दिए हैं और इसकी कलियों को अलग कर लिया है। तो चलिए अब इनको भी पीस लेते हैं हम। तो यहाँ मैंने वही वाला जार ले लिया है जिसमें मसाले पीसे थे। इसी जार में हमने आंवलों का भी पेस्ट बना लिया है। ये देखिए काफ़ी महीन पीसा है इसको फ्रेंड्स, मैंने पानी डाल डाल कर पीसा है, क्योंकि ऐसे तो पिस नहीं रहा था, तो थोड़ा थोड़ा सा मैंने पानी डाला है और इसको पीस लिया है। तो चलिए इसको भी छान लेते हैं, कोई लम्स वगैरह होगा तो वो भी छनकर अलग हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही स्मूथ पेस्ट छनकर तैयार हो गया है। वैसे तो छनने के बाद कुछ निकला नहीं है, क्योंकि आंवलों में एक भी रेसे नहीं थे, बहुत ही अच्छे आंवले थे। ये देखिए कुछ भी नहीं निकला, कोई भी छिलका लम्स नहीं बचा है। तो देखिए बहुत ही स्मूथ पेस्ट हमारा आंवले का तैयार है। तो चलिए अब chyawanprash बनाते हैं झटपट। तो यहाँ पर आप रख दीजिए बड़ी सी लोहे की कढ़ाई फ्रेंड्स, या एक बात का ध्यान रखिए, आपको लोहे की कढ़ाई में ही बनाना है chyawanprash. लोहे की नहीं बनाना चाहते तो स्टील में बनाइए, एल्युमिनियम में बिल्कुल मत बनाइए, ठीक है। या तो लोहे की कढ़ाई में बनाइए या तो स्टील में बनाइए। तो यहाँ पर डाल दीजिए एक चमचा घी। ये मैंने एक चमचा भर के घी डाल दिया है, जो सब्जी परोसने वाला चमचा होता है ना, वही है ये। पूरा घी यहाँ पर नहीं डालना है, मैंने आपको पहले ही कहा था जितना घी हमें ज़रूरत पड़ेगा हम उतना ही डालेंगे। तो अब यहाँ पर डाल दीजिए आंवलों का पेस्ट जो हमने पीस कर रखा है ना आंवला, बस वही डाल देना है यहाँ पर। तेल थो-, हमारा घी थोड़ा सा गर्म हो गया है। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको घी से नहीं बनाना है तो आप यहाँ पर तिल का तेल ले लीजिए, तिल के तेल से भी chyawanprash बन जाता है। तो या तो आप घी से बनाइए या तो तिल के तेल से बना लीजिए, ठीक है। तो चलिए इसको हम घी में भून लेंगे दो मिनट। अपने आंवले के पेस्ट को पहले भूनेंगे घी में दो मिनट। इसके बाद हम गुड़ डालेंगे इसमें।
इसको हमें चलाते हुए ही भूनना है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक बार घर पे chyawanprash बना लेंगे तो हमेशा आप घर पर ही बनाएंगे, फिर बाज़ार से लाने का मन ही नहीं करेगा आपका। तो देखिए हमने दो मिनट भून लिया है आंवले को। यहाँ पर अभी हमने फ्लेम को हाई पे रखा है, तो जल्दी जल्दी चलाते रहिए, कहीं हमारा पेस्ट जल ना जाए। अभी आप फ्लेम को लो कर दीजिए, क्योंकि हम गुड़ डाल रहे हैं तो थोड़ा सा चला नहीं पाएंगे। तो लीजिए हमने सारे गुड़ को डाल दिया है और गुड़ के मैंने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं। तो इससे क्या होगा ना, जल्दी से मेल्ट हो जाएगा हमारा गुड़। तो चलिए अब इसको थोड़ा सा चला दीजिए ताकि गुड़ जल्दी से हमारा मेल्ट हो जाए। तो इसको थोड़ा चलाते हुए हमें पकाना पड़ेगा अब। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग घर में एक बार बना लेंगे chyawanprash तो फिर हमेशा घर पे ही बनाना पसंद करेंगे। आपको इतना अच्छा लगेगा ये chyawanprash, फिर आप सोचेंगे बाज़ार से क्यों लाना, जब घर पर ही इतना अच्छा chyawanprash बन जाता है तो बाज़ार से क्यों लाएं भाई, वही टेस्ट वही टेक्सचर। और हाँ, इसको आप आठ से दस महीने स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसमें बिना कोई प्रिजर्वेशन मिलाए, कोई भी आपको प्रिजर्वेटिव नहीं मिलाना है, तब भी आपका आठ से दस महीने ये chyawanprash आसानी से चल जाएगा। किसी भी स्टील के डिब्बे में रख दीजिए आप लोग बस, और एक चम्मच खाते रहिए डेली और अपनी फैमिली वालों को भी खिलाइए। तो देखिए हमारा आंवला काफ़ी काला हो गया है पकते पकते, गुड़ भी हमारा मेल्ट होने लगा है। ये देखिए लोहे का कढ़ाई का कमाल है ये। देखिए इसका टेक्सचर और इसका कलर कितनी जल्दी मार्केट जैसा हो जाता है। देखिए कितना काला काला सा हो गया ना पकते पकते। तो चलिए हमने मसाले भी अपने डाल दिए हैं। अब इसको लगातार चलाते हुए पकाते रहिए आप लोग। हाँ फ्रेंड्स, जो जो मसाले मैंने बताए हैं ना, सारे मसाले आप लोग डालिए तो ये आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे ये। और कोई भी आपको पूरी ठंडियों भर आपको सर्दी खांसी जुकाम नहीं होगा अगर आप इस chyawanprash को खाते रहेंगे। तो ये देखिए आपको चलाते हुए अब पकाना है, बिल्कुल छोड़ना नहीं है कढ़ाई को। अब इसको आप इसी तरह से चलाते रहिए जब तक कि chyawanprash पक नहीं जाता। ये देखिए पकते पकते काफ़ी गाढ़ा होने लगा है। और हाँ, बीच बीच में ये छींटे मार के ज़रूर पकता है, तो आप लोग थोड़ा सा संभल के पकाइएगा जब ये छींटे मारने लगे। तो ये देखिए थोड़ा सा घी इसमें और डाल दीजिए तो इसकी ना शाइनिंग बहुत ही बढ़िया आ जाएगी फिर एकदम, और इसका टेक्सचर एकदम मार्केट जैसा आएगा। थोड़ा सा घी डाल के इसको चला दीजिए।
ये देखिए, इसकी शाइनिंग देखिए आप लोग, कितनी ज़बरदस्त शाइनिंग आ गई हमारे chyawanprash में। बस देखिए काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है ये। बस एक दो मिनट और चलाएंगे फिर हमारा chyawanprash पूरी तरह से बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, आधा किलो आंवले का अगर आप लोग chyawanprash बनाते हैं तो इसको पकने में 25 से 30 मिनट लगता है। आपको टोटल टाइम लगेगा 25 से 30 मिनट। अगर आप लोग 1 किलो आंवले का बनाना है आपको chyawanprash, तो उसमें आपको 40 से 45 मिनट आपको पकाना पड़ता है। और मेज़रमेंट डबल कर दीजिए। अगर आप 1 किलो आंवले का बना रहे हैं तो जो जो मैंने आपको मसाले बताए हैं ना और गुड़, बस उसकी दुगनी मात्रा में ले लीजिए तो आपका 1 किलो आंवले का chyawanprash बन जाएगा। बस एक बार बना लीजिए और 8 से 10 महीने खाते रहिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो चलिए अब इसको जल्दी जल्दी लास्ट में घोंट लेते हैं ताकि इसका टेक्सचर जो है बिल्कुल बाज़ार जैसा आ जाए। ये देखिए काफ़ी गाढ़ा होने लगा है। बस कुछ ही सेकंड में हमारा chyawanprash पककर एकदम तैयार हो जाएगा। ये देखिए इसकी शाइनिंग देखिए और इसका टेक्सचर एकदम मार्केट जैसा हो चुका है। तो चलिए अब गैस को बंद कर देते हैं और इसको थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होगा ना तो थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा ये। तो लीजिए फ्रेंड्स, chyawanprash ठंडा हो गया था तो हमने स्टील के कटोरे में इसको, इसको टिफ़िन बोल दीजिए, आ, क्योंकि इसका ढक्कन भी है तो हमने उसमें रख लिया है। इसी में अब बस रखा रहेगा और बस ढक्कन लगा के रख देंगे और इसको डेली एक चम्मच की मात्रा से खाएंगे। तो आप किसी भी कांच के बरनी में रख लीजिए या फिर स्टील के डिब्बे में रख लीजिए, सबसे अच्छा रहता है स्टील के डिब्बे में। तो फ्रेंड्स, सुबह शाम एक एक चम्मच की मात्रा से खाइए, आप पूरी ठंडियों भर बीमार नहीं पड़ेंगे, आपकी इम्यूनिटी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो सबके साथ शेयर ज़रूर करिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।